हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? और आज इस वीडियो में हम Hair Accessories बनाएंगे और मैंने एक उसका शॉर्ट अपलोड किया था जो कि बहुत वायरल हुआ है और फिर सोचा कि क्यों ना उसकी डिटेल वीडियो भी अपलोड कर दी जाए। और मैंने उसमें बोला था कि अंबानी इसकी शादी के बाद ये बड़ा ट्रेंड कर रही है। वैसे तो ये बहुत ट्रेडिशनल है, बहुत पहले से चली आ रही है और साउथ साइड में इस तरह की ज्वेलरी बहुत चलती है। तो इसको बनाने के लिए मैंने बैंगल्स ली है और आपको इसकी लेंथ जितनी रखनी है आप उतनी बैंगल्स ले सकते हैं। मैं फ़िलहाल फोर बैंगल का यूज़ कर रही हूँ। अब फोर बैंगल्स लिए हैं, उसमें हमें सेंटर से थोड़ा सा गैप छोड़ते हुए दोनों साइड से कट कर लेना है। जैसे कि वीडियो में आप देख भी पा रहे होंगे कि सेंटर से मैंने थोड़ा सा छोड़ दिया है और हमने दोनों साइड से कट कर लिया है। तीन बैंगल को मैंने दोनों साइड से कट किया है और जो एक जो सबसे ऊपर हम बैंगल लगाएंगे उसको बस हम एक ही साइड से कट करेंगे। सेंटर से हमने कट कर दिया है। कट करने के बाद हम इसमें आई बनाएंगे दोनों साइड। तो जो हमने सभी को कट लगाया है उसमें दोनों साइड हम आई बनाएंगे। जो फर्स्ट वाली बैंगल है उसमें हम आई बनाएंगे और उसको हम फ्रंट साइड में ही रखेंगे। जैसा कि हमने आई फोल्ड किया उसी शेप में हमें रखना है। और जो बाकी में हम आई बनाएंगे, आई बनाएंगे प्रॉपर, उसको हम बैक साइड में फोल्ड कर देंगे। और बैक साइड में फोल्ड करने का रीज़न ये है कि जब हम इन बैंगल्स को आपस में अटैच करेंगे तो हम उसको अच्छे से अटैच कर सकें और थोड़ा सा हम आई को ओपन करेंगे और उसको हम उसके साथ लॉक कर देंगे। तो इसलिए हम उसको थोड़ा सा बैक साइड में फोल्ड कर देंगे। तो सभी बैंगल्स के ऊपर मैंने आई बना ली है। अब इसके बाद बारी आती है इनको और अच्छे से इन्हेंस करने की। तो उसके लिए मैं फोर एम एम की वायर ले रही हूँ। थोड़ी सी पतली वायर होती है, तो जब भी इस तरह से इसके ऊपर रोल करना है, लपेटना है, तो मैं इसी वायर का यूज़ करती हूँ। उसके बाद मैंने लिंक पर्ल लिए हैं और पर्ल बीड्स लिए हैं। तो सबसे पहले हम वायर लेंगे और बैंगल के एक कॉर्नर में हम थोड़ा सा कॉर्नर फोल्ड करते हुए हम इसको ट्विस्ट कर लेंगे। इसको हम इसलिए कर रहे हैं जिससे कि ये सिक्योर हो जाए। अब हम एक बीड को इंसर्ट करेंगे और हम फोर लिंक पर्ल जो है उनको इंसर्ट करेंगे। इंसर्ट करने के बाद जो बैंगल है उसके ऊपर हम इसको अच्छे से रोल कर लेंगे और हम दो बार इसको लपेटेंगे जिससे कि ये वहीं पे सिक्योर हो जाए। फिर दोबारा से हम बीड लेंगे और फोर लिंक पर्ल लेंगे, उनको इंसर्ट करेंगे और अच्छे से बिल्कुल कॉर्नर में लाते हुए वायर को हम दोबारा से राउंड शेप में इसके ऊपर लपेट देंगे। और इस सेम प्रोसीजर को हमें पूरी बैंगल के ऊपर अप्लाई करना है और इसको मैं अच्छे से पूरे को कवर कर लूँगी। और अभी जो एक बैंगल के ऊपर हमने बनाया है, इस तरीके से जो हमने फोर बैंगल बनाई है सभी के ऊपर हमें पर्ल और लिंक पर्ल को अच्छे से लपेट लेना है। अब जैसे ही हम लास्ट वाले उसमें आएंगे तो हम वायर को कट कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा वायर बचेगी हम उसे किसी भी बीड के अंदर इंसर्ट कर देंगे। मैं अपनी हर वीडियो में बताती हूँ क्योंकि वायर है, अगर जरा सी भी निकली रह जाएगी तो वो बहुत इरिटेट करेगी या चुभेगी वो बार बार। तो हमें किसी भी बीड में इंसर्ट कर देना है और अगर आप चाहें तो थोड़ा सा ग्लू भी इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं जिससे कि वो चुभेगी नहीं। तो इस तरीके से हम चारों जो बैंगल्स हैं उनको रेडी कर लेंगे। अब रेडी करने के बाद बारी आती है इनको आपस में अटैच करने की। तो अटैच करने के लिए जैसे कि मैंने बताया था कि हम थोड़ा सा जो हमने इसका आई बनाई थी उसको हम थोड़ा सा ओपन करेंगे और इसको हम एक साथ अटैच कर देंगे। तो जिस तरीके से मैंने इनको भी लगाया है हमें उसी प्रॉपर पोजीशन में हमें इन्हें अटैच करना है। तो मैंने थोड़ी थोड़ी आई इसकी ओपन कर ली है और आई ओपन करने के बाद हम इसको दूसरी बैंगल के साथ, जो फर्स्ट वाली बैंगल है उसके साथ हम अटैच करेंगे और इसको हम लॉक कर देंगे। इस तरीके से जो बाकी की दो बैंगल्स हैं उनको भी हम आपस में अटैच कर देंगे। आप कितने भी बैंगल यूज़ कर सकते हैं। तो सभी जब आपस में अटैच हो जाएंगी, अटैच होने के बाद बारी आती है इनको और अच्छे से इन्हेंस करने की।
तो आप पर्ल बीड्स का भी यूज़ कर सकते हैं या आपके पास कलरफुल बीड्स हो, आप उनका भी यूज़ कर सकते हैं। मैं कॉडी शेल का यूज़ करूँगी और कॉडी शेल को मैं लिंक पर्ल चेन के साथ अटैच करूँगी। तो नीचे इसमें छोटी छोटी हैंगिंग लगाएँगे तो मैं पाँच हैंगिंग लगाऊँगी और जो कि मैंने छोटी बड़ी साइज़ की लिंक पर्ल चेन कट कर ली है। और जंप रिंग में मैं कॉडी शेल को इंसर्ट कर लेंगे और कॉडी शेल को फिर हम इस जो लिंक पर्ल चेन है उसके साथ अटैच करेंगे। तो जो सेंटर वाली जो लेयर रहेगी उसमें मैं अप्रॉक्स फोर कॉडी शेल लगाऊँगी और जो बाकी की साइड वाली रहेंगी एक में हम थ्री लगाएँगे और जो उसके साइड वाली रहेंगी उसमें हम दो लगाएँगे, कम कम कर लेंगे। आप चाहें तो सभी में एक जैसी भी लगा सकते हैं, चार भी लगा सकते हैं, पाँच भी लगा सकते हैं, पर मुझे ऐसे लग रहा था कि बहुत ज़्यादा भरी हुई ना लगे तो मैंने इस तरीके से लगाया है फोर, थ्री और टू। तो इस तरीके से ये लेयर रेडी कर ली है। अब इन लेयर को हमें इसके साथ अटैच करना है। तो जो लिंक पर्ल चेन होती है उसमें खुद से ही लॉक होता है, उसको हम थोड़ा सा ओपन करेंगे और जो भी इसमें वायर है उसमें हम इसको हैंग कर देंगे। हैंग करने के बाद प्लायर की हेल्प से हम इसको अच्छे से लॉक कर लेंगे और जो भी ये पांच हमने रेडी किए हैं सभी को हम वन बाय वन करके अटैच कर देंगे। अभी मुझे ये बीच वाला पोर्शन है वो भी थोड़ा सा खाली लग रहा है, आप चाहें तो इसको खाली भी छोड़ सकते हैं, पर मुझे लग रहा है कि मुझे इसको फिल करना चाहिए। तो मैंने जो लिंक पर्ल चेन है छोटी छोटी सी एक एक उसमें मैंने दो कॉडी शेल अटैच कर ली है, दो लेयर बना ली है। अब इन लेयर को हम जो सेंटर वाला पार्ट है उसमें अटैच करेंगे, दो दो कॉडी शेल हम अटैच करेंगे और हम हर एक बैंगल के साथ दो दो कॉडी शेल अटैच करेंगे। अब बारी आती है जो सबसे टॉप वाली बैंगल है उसमें हमें क्लिप जोड़नी है। क्लिप के लिए मैं एलिगेटर पिन ले रही हूँ, आप जो क्लेशर होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं या फिर और जो हेयर पिन्स आती हैं वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास अभी एलिगेटर पिन है और ये बड़ी वाली एलिगेटर पिन है, छोटी वाली नहीं यूज़ कर रहे हैं। हो सकता है छोटी वाली क्योंकि थोड़ी सी हैवी हो गई है तो इसका वजन ना ले पाए, वैसे इतनी हैवी नहीं है कि नहीं ले पाएगी, पर फिर भी मैं बड़ी वाली एलिगेटर पिन का यूज़ कर रही हूँ। और वायर की हेल्प से दोनों आई में हम वायर को इंसर्ट करेंगे और एलिगेटर पिन में हम इसको अच्छे से ट्विस्ट कर लेंगे और ट्विस्ट करने के बाद हम इसको इसके ऊपर लपेट लेंगे और जो इसका कॉर्नर वाला एज होगा उसको हम कट कर लेंगे और इसको हम सेंटर में ले आएंगे। अब इसको भी हम थोड़ा सा इन्हेंस कर लेते हैं, डेकोरेट कर लेते हैं। तो जैसे कि हमने कॉडी शेल लगाई थी तो सेंटर में और उसके आसपास हम जितनी भी कॉडी शेल इसमें लगेंगी हम सभी को ग्लू गन की हेल्प से पेस्ट कर देंगे। अब पेस्ट करने के बाद जो इसका सेंटर वाला कॉडी शेल है वो भी अभी थोड़ा सा खाली लग रहा है, तो उसमें भी हम एक छोटी सी हैंगिंग दो जो कॉडी शेल हैं वो रेडी करके और इसको हम जंप रिंग में इंसर्ट करके इसके साथ अटैच कर देंगे और प्लायर की हेल्प से हम इसको अच्छे से टाइट कर लेंगे। तो ये फाइनली हमारा जो हेयर एसेसरीज है वो रेडी हो गया है और ये बहुत सुंदर लग रहा है और बहुत ट्रेडिशनल भी है। आप इसको कोई भी आपकी मैरिज या कोई भी फंक्शन है इस तरीके का, आप वहाँ इसको वेयर कर सकते हैं और ये बहुत सुंदर लग रही है। और इसको हम लगा के भी देख लेते हैं कि ये बालों में कैसी लगेगी। और मुझे लग रहा है कि मैंने इस तरह की ज्वेलरी फर्स्ट टाइम पहनी है तो मुझे लगाना भी नहीं आया कि इसको कैसे लगाते हैं। बस हाँ, आपको पता लग जाए कि ये कैसी लग रही है। तो मैंने इसको लगा के देखा, खुले बालों में भी लगाया और मैंने बाल बंद करके भी इसको लगाया, तो ये बहुत सुंदर लग रहा है। और इसको बनाने का प्रोसीजर भी बहुत इजी है। और इसको बनाने के लिए मैंने मेहनत इसलिए भी की क्योंकि जब भी इसका रेट पूछा तो ये बहुत ज़्यादा था और इतना तो मैं अफोर्ड नहीं कर सकती थी, इसलिए मुझे लगा कि थोड़ी सी मेहनत करके इसको बना लिया जाए। अब जब मैंने खुद बनाया है तो ये बहुत रीज़नेबल प्राइस में बन गई है। और इस तरह की ज्वेलरी अगर आपको पसंद है तो आप इस वीडियो को सेव कर लें, शेयर करें और लाइक करें। Thanks for watching guys, मिलते हैं अगली वीडियो में।